हम एक पत्थर को तोड़ने जाते हैं, हमने उस पर दस बार चोट मारी, ठीक है सर, और ग्यारहवीं बार चोट मारना हम भूल गए, तो उसका मतलब ये नहीं है कि दस बार की चोट फेल हो गई।
जी। हम्म हम्म।
लोग फेल इसलिए होते हैं, बस वो एक बार हताश होंगे, काम को छोड़ देंगे। मत पूछो गालिब हमारा दिल हाल। चैलेंज तो खूब आते हैं, लेकिन चैलेंज में अगर जो आदमी डट जाए ना, वही कामयाब होता है। चैलेंज से घबराना थोड़ी है। दूसरों के कंधों पे तो हमेशा जनाजे उठाए जाते हैं, जिम्मेदारियां तो केवल अपने ही कंधों पे उठाई जाएगी। आज सच्चाई ये है जी प्रवेश सर जी, आप अपनी जेब में पचास हज़ार रुपये डाल लें और मैं कहता हूँ किसान के पास पहुँच जाएँ और मेरे मन मर्जी की बकरी छांट के बता दे, वो पचास हज़ार में बकरी ना मिलती है। लोग ना जल्दबाजी में काम करते हैं, बस आज bakripalan खोलना है, कल हमारी बीस बकरी आएगी, हमारे पास उसके चालीस बच्चे आ जाएंगे और चालीस बच्चे इतने के बिक जाएंगे। वो कागज़ों में लिखते हैं, कागज़ों में बकरी बीस बिक जाती है। उनको हकीकत का तो पता ही नहीं है, हकीकत है क्या चीज़। उनको यही नहीं पता कि बकरी कौन सी खरीदनी है, बकरी का कौन सा एंगल खरीदना है, ठीक है, बकरी के ऊपर कौन सी ब्रीड पे हमें जाना है, किस तरह की बकरी हमें खरीदनी है, कहाँ से आएगा प्रॉफिट।
सर नमस्कार,
नमस्ते सर, नमस्ते, कैसे हैं सर?
मैं बढ़िया हूँ सर। चलिए सर अंदर अब।
ये वन टू थ्री फोर, ये जो कंपार्टमेंट है ना, वो हमने मेल गोट के लिए रखा है। या आपने देखोगे पिछली बार जो कंपार्टमेंट थे वो हमारे छोटे थे, इसको हमने बढ़ा दिया है पंद्रह पंद्रह फीट के लगभग, तो स्ट्रेंथ बढ़ गई। तो एक कंपार्टमेंट में पैंतीस एनिमल्स की आ गई, ठीक है।
जी जी।
तो ऐसे ये नौ कंपार्टमेंट है, तो ये हमारे तीन सौ एनिमल्स का कंप्लीट सेट हो गया।
यहाँ पे सर एक सवाल मेरा बड़ा पूछना बड़ा इंपॉर्टेंट है, बड़ा लाजमी भी है।
हाँ हाँ बिल्कुल पूछिए, सवाल तो होने भी।
सर लास्ट टाइम देखा आपका फार्म थोड़ा सा कम एनिमल थे, लेकिन अब बढ़ गए हैं फिर से। क्या क्या तरीका है जी, क्या वो सर फार्मूला है जो आप सक्सेस की तरफ बढ़ते जा रहे हैं और बाकी लोग जो है सक्सेस नहीं हो पा रहे हैं?
हाँ, एनिमल्स तो हम बढ़ाते रहते हैं, हमने कहा ना एक्चुअल क्या है, जो मेहनत ना वो राइट वे में नहीं होती है। अगर मेहनत राइट वे में होगी ना तो सक्सेस होती है। सक्सेस तो वो जब ही आएगी ना जब आपका अपना जो प्रयास है कर रहे हैं। अब एक फॉर एग्जांपल कई बार क्या होता है, हम एक पत्थर को तोड़ने जाते हैं, हमने उस पर दस बार चोट मारी, ठीक है सर, और ग्यारहवीं बार चोट मारना हम भूल गए, तो उसका मतलब ये नहीं है कि दस बार की चोट फेल हो गई।
जी। हम्म हम्म।
लोग फेल इसलिए होते हैं, बस वो एक बार हताश होंगे, काम को छोड़ देंगे।
तो अभी कितने एनिमल है सर?
अभी अपने पास अभी यहाँ अभी है दो सौ तीस मौजूद।
सर काफ़ी लोगों के क्वेश्चंस आते हैं अभी bakripalan जो है कैसे शुरू करें, सबसे बड़ा क्वेश्चन ये रहता है।
शुरुआत में तो थोड़े से ही, क्योंकि slow and steady wins the race, थोड़े से शुरू करें।
जी।
अगर वो कमर्शियल के तौर पे जाना चाहता है, मान लो अगर वो डोमेस्टिक करता है तो दो से चार बकरी शुरू कर सकता है। अगर वो कमर्शियल में जाना चाहता है तो दस से बीस बकरी की तरफ जाए, बस मिनिमम दस मैक्सिमम बीस। लेकिन मैं तो ये कहता हूँ वो दस और पंद्रह के बीच में ही रहे और उसके साथ में फिर मेल गोट तैयार करें। और कभी भी छोटे एनिमल्स ना ले। कई बार लोगों के होता है ना पंद्रह किलो के, बीस किलो के, पच्चीस किलो के एनिमल्स लेने की सोचते हैं, तो उनके आधे एनिमल तो मोर्टेलिटी में चले जाते हैं, राइट। क्योंकि हमारे यहाँ तो वीडियो खूब बनते हैं ना आजकल यूट्यूब पे कि भाई साहब हमारे यहाँ बीस से पच्चीस किलो के बच्चे उपलब्ध है, ठीक है, पंद्रह से बीस किलो के बच्चे उपलब्ध है।
हम्म हम्म। हम्म।
कई बार तो मेरे पास ऐसे ऐसे लोगों के फ़ोन आते हैं जो कहते हैं भाई साहब हमें दस किलो का बच्चा चाहिए। अब दस किलो का बच्चा कहाँ से आएगा? वो बच्चा आएगा जो बिल्कुल मंडी में कट्टू के भाव जाना है और जिसको रास्ते में मरना है।
हम्म।
अब जैसे अब ये बच्ची है, सपोज कीजिए ये सिक्स मंथ की बच्ची है, अब इसका जो बॉडी वेट है वो पैंतीस के जी प्लस है, तो ये जो है ना लॉन्ग जर्नी सर्वाइव कर सकती है।
और दूध?
ये हज़ार किलोमीटर का सफ़र भी तय कर लेगी, दो हज़ार किलोमीटर भी कर लेगी। अब मान लीजिए दस किलो का बच्चा है, अगर उसको जाना है पाँच सौ किलोमीटर तो वो इतना थक जाता है और फिर उसको वहाँ का इन्वायरमेंट ही सूट नहीं होता। दूसरा, वो न दाने पे आता है वो बच्चा, न चारा हार पे आता है, तो उसको मेटाबॉलिक प्रॉब्लम हो जाएगी। तो जो छोटे एनिमल से जो स्टार्ट करते हैं ना, वो तो हंड्रेड परसेंट फेलियर का काम करते हैं। हमेशा बड़ा एनिमल्स लें, लेकिन ज़रूरी थोड़ी जैसे छोटे एनिमल से मान लो आपको बीस लेने तो बड़े एनिमल पाँच ले लो, भी बीस की कीमत में पाँच आ जाएंगे, लेकिन अच्छे एनिमल्स लो।
जी सर, एक क्वेश्चन मेरा यहाँ पर ये है आपसे पूछना कि लोग उसको बड़े उत्साह से खोलते हैं bakripalan को, कहाँ चूक करते हैं?
हम्म।
कुछ ऐसी बातें बताइए, कुछ ऐसे पॉइंट बताइए ताकि वो सक्सेस की तरफ बढ़ सकें।
देखो, इसमें यूट्यूब का बड़ा योगदान रहा जी। यूट्यूब ने सपने दिखा दिए लोगों को, bakripalan से एक साल में वो कमा लेता है दस लाख, वो कमा रहा है बीस लाख, वो कमा रहा है तीस लाख, ऐसे सपने दिखा दिए, दिखा दिए ना।
जी।
लेकिन उसके पीछे ये नहीं देखते कि उस बंदे ने, किसी बंदे ने मान लीजिए आज मेरी कैपेबिलिटी है जी, मैं कमा रहा हूँ, तो उसने ये देखना चाहिए ये बंदा काम कब से कर रहा है, उसके पास एनिमल ऑफ स्ट्रेंथ कितनी है। तो ये जब चीज़ें है ना, अब वो क्या कहता है, मैं दस बकरियों का करता है और ख्वाब ले लेता है दस लाख का, तो कहाँ से पॉसिबिलिटी है। फिर उसके खर्चे इतने होते हैं, फिर एनिमल्स के खर्चे होते हैं, माइनस जीरो पे आ जाता है, ट्रैक से गाड़ी उतर गई, फिर क्या करोगे, बकरी बेचो, पैसा कहाँ से आएगा जेब में, पैसा तो आएगा ही नहीं ना। और पैसा नहीं आएगा तो आप bakripalan करोगे ही नहीं।
जी।
भाई कोई भी बिजनेस करोगे तो दो रुपये की इनकम के लिए तो कर रहे हो, और दो रुपये की इनकम नहीं होगी तो कहाँ से आएगा सर।
और सर मैं देख रहा हूँ खाने में आप इनको क्या दे रहे हैं यहाँ पर ये?
ये मोठ का भूसा है, हमारे यहाँ मूंगफली का भूसा, मोठ का भूसा, हरी पत्ती, बोरडी का पाला, ये और गुआर का भूसा।
हम्म।
गुआरी होना चाहिए, गुआर से भी गुआरी बेस्ट होती है, उसमें फली की मात्रा परसेंटेज ये देखें।
जी।
कई लोगों को तो ये भी नहीं पता कि चारा कैसे खरीदना है। आप ये मानते होंगे प्रवेश सर जी, यूट्यूब ने एक चलन चला रखा है, गेहूं के भूसे पे बकरी पाल रहे हैं लोग, लगा रहे हैं खर्चे दर खर्चा।
जी। जी।
फिर वो मेरे पास कहते हैं सर हमारी बकरी का वजन नहीं बढ़ेगा।
हम्म हम्म।
उनको ये नहीं पता है कि उसका वजन बढ़ाने का फीड कौन सा है, उसको सीड कौन सा है।
हम्म।
पहलवान बनने के लिए दूध दही की जरूरत होती है, कचौरी समोसे खा के पेट की भूख शांत हो सकती है, बॉडी में स्टेमिना आएगा। तो कम से कम उन लोगों को ये पता होना चाहिए बकरी का जो फीड है या सीड है वो है क्या चीज़। जब तक उसको प्रॉपर स्टेमिना नहीं मिलेगा, प्रॉपर बैलेंस डाइट नहीं मिलेगी, बकरी बॉडी वेट बनाएगी नहीं।
जी।
कहाँ से बनाएगी वो बॉडी वेट?
वो प्रॉपर न्यूट्रिशंस मिलने चाहिए जो उसको चाहिए।
प्रॉपर मिलने चाहिए।
तो सर आपको कितना समय आपको हो गया इसको करते हुए?
मुझे स्टडी करते हुए प्रवेश जी चौदह साल हो गए और जो मेरा फार्म है रनिंग वो इलेवन ईयर्स हो।
हम्म। सफलतापूर्वक कर रहे हैं।
हाँ, सफलतापूर्वक कर रहे हैं।
चैलेंज क्या आए थे सर स्टार्टिंग में आपको?
चैलेंज तो काफ़ी आते हैं सर।
चैलेंज की तो आप जिक्र ही ना करें, चैलेंज तो वो काफ़ी आते हैं। मत पूछो गालिब हमारा दिल हाल। चैलेंज तो खूब आते हैं, लेकिन चैलेंज में अगर जो आदमी डट जाए ना वही कामयाब होता है। चैलेंज से घबराना थोड़ी है।
जी।
चैलेंज तो हमारे पास बकरियां ही देती है, जैसे अब ये रिपीटर बकरी की श्रेणी में आई, लेकिन आज ये गाभिन है, राइट सर।
हम्म हम्म। जी जी जी।
तो चैलेंज तो खूब आते हैं।
सर अगर बात करें हम एक बकरी या बकरे की, कितने खर्च में तैयार हो जाता है, कितने समय में और कितना इससे मुनाफा हो जाता है?
bakripalan जो बिजनेस है सर, वो 35 से 40% का रेशियो देता है, परसेंटेज। अगर हम एक मेल गोट पे जाएं तो किस पे?
मेल
मेल गोट पे। और अगर हम फीमेल गोट पे जाते हैं तो हम केवल 30% का रेशियो लेंगे। कितना?
थर्टी परसेंट।
30% का रेशियो।
जी
लोग चाहते हैं कि हमारे पास 100% रेशियो आ जाए तो वो सफल होगा ही नहीं।
जी जी।
ये चीज़ है जी। लोग उम्मीद लगा के बैठते हैं सरकार से, सरकार हमारे लिए कुछ करेगी, सरकार कुछ नहीं करेगी, जो भी करना आपको अपने दम पे करना है।
दूस
राइट सर जी?
राइट,
हैं? दूसरों के कंधों पे तो हमेशा जनाजे उठाए जाते हैं, जिम्मेदारियां तो केवल अपने ही कंधों पे उठाई जाएगी। ये चीज़ें होती है जी।
बिल्कुल। और मैं देख रहा हूँ सर शेड भी आपने जो है काफ़ी अच्छा और सस्ता जुगाड़ बनाया हुआ है, बहुत ही जुगाड़ तरीके से, और किसी तरह का कुछ भी मुझे लग नहीं रहा कोई एनिमल का कोई दिक्कत है इसमें।
नहीं, सस्ता ही बनाया हमने तो। ना ना, एनिमल्स को कोई दिक्कत नहीं। हम तो हमारी एक पॉलिसी है जी, हम इन्हीं से पैसा कमाते हैं, इन्हीं पे लगा देते हैं। ये पैसा इन्हीं का कमाया हुआ था, इन्हीं पे लगा दिया। अब जो कंस्ट्रक्शन का काम चल रहा है, इन्हीं का पैसा इन्हीं पे लगाना है।
हम्म। तो सर इतना बड़ा फार्म आप चला रहे हैं तो प्रॉफिट की बात तो ज़रूर होनी चाहिए यहाँ पर। प्रॉफिट
प्रॉफिट हमने बता दिया ना, हमारा जो विजन है वो 2025 का 1 करोड़ है। हमारा विजन है, उसमें मिशन हमारा ये। हाँ, और हम, हम जब शुरू से आए थे इस इंडस्ट्री में, तब भी हमारा मिशन था, तब भी हमारा मिशन था कि हमारे पास एक से बढ़कर एक एनिमल्स होंगे। हमने सबसे पहले तो ये बताते हैं कि हमने नेगेटिव ब्रीड को चुना था। हमारे पास जब क्वेश्चन थे सर, लोगों के पास बहुत अच्छी अच्छी हाई रेंज की बकरियां थी, लेकिन मुझे ताज्जुब जब हो रहा था कि इंडिया की सबसे पहली रजिस्टर्ड ब्रीड सिरोही, और सबसे लोगों ने उसको नेगेटिव ब्रीड भी सिरोही को बनाया। लोग कहते थे ढाई सौ रुपये किलो, तीन सौ रुपये किलो, कह रहे थे कि नहीं कह रहे थे?
जी।
लेकिन आज सच्चाई ये है जी प्रवेश सर जी, आप अपनी जेब में पचास हज़ार रुपये डाल लें और मैं कहता हूँ किसान के पास पहुँच जाएं और मेरे मन मर्जी की बकरी छांट के बता दे, वो पचास हज़ार में बकरी ना मिलती है। तो तरक्की तो वहाँ हुई सिरोही के ऊपर कि लोगों ने समझा कि what is Sirohi क्या चीज़ है। बकरी को जान तो लिया कम से कम, बॉडी वेट के अकॉर्डिंग उसका पैसा मिलता है, लेंथ के अकॉर्डिंग उसका पैसा मिलता है, ब्यूटी के अकॉर्डिंग उस ब्रीड का पैसा मिलता है। बकरियां सारी खूबसूरत है।
लास्ट में मैं यही जानना चाहूँगा, जो दर्शक हैं वो भी जानना चाहेंगे, जो नए लोग आ रहे हैं, जिससे जुड़ रहे हैं, उनको आप क्या सलाह देना चाहते हो ताकि उनको नुकसान कम से कम हो और प्रॉफिट ज़्यादा से ज़्यादा ले सकें?
भैया देखिए ऐसा है ना परवेज जी, सबसे पहले तो वो स्टडी करें।
लोग ना जल्दबाजी में काम करते हैं, बस आज bakripalan खोलना है, कल हमारी बीस बकरी आएगी, हमारे पास उसके चालीस बच्चे आ जाएंगे और चालीस बच्चे इतने के बिक जाएंगे। वो कागज़ों में लिखते हैं, कागज़ों में बकरी बीस बिक जाती है। उनको हकीकत का तो पता ही नहीं है, हकीकत है क्या चीज़। उनको यही नहीं पता कि बकरी कौन सी खरीदनी है, बकरी का कौन सा एंगल खरीदना है, ठीक है, बकरी के ऊपर कौन सी ब्रीड पे हमें जाना है, किस तरह की बकरी हमें खरीदनी है, कहाँ से आएगा प्रॉफिट। अब आपको लो मैं अजमेर की कहानी बताता हूँ, मैं हमारे दूर की क्यों जाए। अजमेर में जितने भी वीडियो बनते हैं, आप इतने ट्रेडर्स लोगों के पास गए होंगे, गए होंगे ना, किसी के फार्म पे देखी आपने दस बकरी? दिल से बताइए, दस बकरी देखी?
जी।
वो क्या करते हैं, आप लोगों को किसान के पास ले जाते हैं कि भाई साहब ये बकरी है, किसान बोला डाला, उसको चाय पानी में पिला देते हैं, बाजी राम राम, बाजी राम, बाजी खुश हो जाते हैं। लेकिन एक्चुअल बकरी किसके पास खड़ी है? किसान के पास। बताता है कौन है? ये बकरी हमारी है। मुझे एक ताजुब हुआ, एक वीडियो था, मैं किसान का नाम नहीं लेना चाहता हूँ, परवेज जी, मैं उस बकरी के सत्तर हज़ार रुपये लगा के आया था। कितने रुपए? और वो बकरी की रेट बता दी उसने ढाई सौ रुपये किलो। कितने?
जी।
मैंने कहा अभी तेरी सौ किलो की बकरी है तेरी, ढाई सौ के हिसाब से तेरी पच्चीस हज़ार की हुई, मैं तेरे को पचास दे रहा हूँ, तू बकरी दिला। मुझे तो वो जानता था। मैंने दूसरे बंदे से फ़ोन कराया कि साहब वो बकरी तो बिक गई, उसके जैसे दूसरी ला देंगे। अरे यार तू कल वीडियो बनाया है, तेरा आज वीडियो लगा है, वो बकरी बिक कहाँ से गई? लेकिन इसमें क्या होता है प्रवेश जी, पुरानी एक कहावत है, लालचियों के शहर में ना ठग भूखे नहीं मरते हैं। लोगों को लालच चाहिए, ढाई सौ रुपये किलो में बकरी चाहिए, अब हो गया कामयाब फार्म। उनको यही नहीं पता बकरी लेनी कौन सी है, बकरी का बच्चा कितने में आता है। एक्चुअल में सही ढंग से तो सिरोही का बच्चा भी नहीं आवे ढाई सौ तीन सौ रुपये किलो में तो,
जी।
हैं लोग बकरी मांग रहे हैं।
कहीं ना कहीं धोखा है सर, हंड्रेड परसेंट धोखा है।
धोखा? आपने वो गीत नहीं सुना, बाबूजी धीरे चलना, हैं नहीं सुना?
हम्म, हम्म, हम्म,
कितने धोखे हैं इस राह में, बहुत बड़े धोखे हैं।
जी जी। तो यही संदेश जाता है कि जो नए व्यूअर्स हैं, जो नए farmer हैं, जो आना चाहते हैं।
पहले स्टडी करें भाई, स्टडी करें, मिलें। हम ये नहीं कहते कि वो हमारे पास आए, हम ये नहीं कहते हमारे कहने से वो बकरी ले, हम ये भी नहीं कहते कि हमारे कहने से वहाँ जाए, वो कहीं से ले, किसी से भी ले, कोई सी बकरी का पालन करे, लेकिन कम से कम उसको समझ तो ले।
धन्यवाद सर, आपने बड़ी महत्वपूर्ण जानकारी दी।
आपका भी बहुत बहुत धन्यवाद।